जन्पत फरुखाबाद कजबा शिम्शबाद की चुन्नी देवी राज नरैन मेमोरियल महाविध्याले को जाने पर चात्र चात्राओं को काफी प्रिशानी हो रही है सडकना बनने के कारण कीचर का सामना करना पड़ रहा है जहां आपको बता दे सरकार के लापरवाही से स्कूल वो कॉलेज जाने पर चात्र चात्राओं को काफी प्रिशानी हो रही है शमशबाद के चुन्नी देवी राज नरायन मेमोरियल महाविध्याले जाने वाले मार्ग का रास्ता खस्ता हाल होने के कारण चात्र चात्राओं को निकलने में प्रेशानी होती है और कपड़े भी खराब हो जाते हैं चात्र चात्राइं गिर भी जाते हैं जिसे चात्र चात्राओं को चोड़ भी आती है वहीं पर आपको बता दे विध्याले के परभंदक परकाश रस्तोगी ने डिया मानवींदर सिंग को पत्र द्वारा अबगत करवाय था उसके वाब दूधी सडक सही नहीं हुई जबकि चात्र चात्राओं की प्रिक्षाईं नज्जीक हैं उसके दुरान प्रिक्षा देने में चात्र चात्राओं को कटी नाहि उठानी पढ़ती हैं और शम्षा बादस्तित मंडी समू रोड के संपर्क मार्ग से जाने वाला रास्ता चुन्नी देवी रास नरायन मैमोरियल महा विध्याले वा अन्य ग्राविन शेत्रों को जाता है इस मार्ग पर मिट्टी पड़ी हुई है बरसात के समी रास्ती में जल भराव हो जाता है चाशी अधिकारी सहित जनप्रति नीधियों को मौकिक और लिखित रूप से मार्ग बनवाने के लिए निरौद किया गया था मगर किसी ने भी चात्र चात्राओं की समस्याओं की तरफ ध्यान नहीं दिया इससे आए दिन चात्र चात्राओं की कपड़े खराब हो जाती है और गिरने से चोड़ भी लग जाती है आप देखना है कि सरकार चात्र चात्राओं के लिए क्या है ये रोड बनवा पाएगा या नहीं देखिए हमारे कॉलेज में आपजरवर महोदय जी सीड़ी आदब जी आ रहे हैं और इस रोड की आप हालत देख लीजिएगा ये चुनिदेवी राज नायन मेमरियल महाविद्याला है और यहाँ परिच्छाएं चल लएगे हमारे अबजरवर महोदय सीड़ी यादब जी इस समय प्रवेश कर रहे हैं महाविद्याला में परिच्छा चल लए है और सड़क इतनी खराब है कि आप निकल नहीं सकते अब जरवर महोदय हमारे पास में लगे हुए भटे पे अपनी गाली ख़ली करके आए है और वहाँ से आप देखिए इस रोड से पैदल आए है ये देखिए आप